स्वागत है आपका Shivam ki ganit में। अगर आप UP police की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए हिंदी की क्लास लेके आए हैं, जिसमें एक संज्ञा से संबंधित क्लास होगी, जिसका ये पार्ट नंबर थ्री है। अगर आपने इससे पहले का पार्ट नहीं देखा है तो चैनल पर प्लेलिस्ट बनी है, आप लोग जाकर देख सकते हैं। अगर आप लोगों को इस क्लास की पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक होगा, आप लोग वहां से ज्वाइन कर लीजिएगा। टेलीग्राम पर आप लोगों को पीडीएफ मिल जाएगी। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। संज्ञा से तात्पर्य है, तो संज्ञा से तात्पर्य क्या हो जाएगा? तो संज्ञा से तात्पर्य का मतलब संज्ञा की परिभाषा क्या होती है? तो संज्ञा की परिभाषा होती है जैसे किसी का नाम हो गया, किसी वस्तु का नाम हो गया, किसी जगह का नाम हो गया, या किसी पदार्थ, कोई पदार्थ हो गया, ये सब किसके अंतर्गत आ जाते हैं? या गुण दोष, ये सब किसके अंतर्गत आ जाते हैं? तो ये सब सारे संज्ञा के अंतर्गत आ जाते हैं। तो इसमें संज्ञा से तात्पर्य क्या हो जाएगा? संज्ञा का मतलब किसी का नाम हो गया तो वो किसके अंतर्गत आएगी? तो वो संज्ञा के अंतर्गत आएगी। तो चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। श्रीमद् भागवत गीता भारत का एक पवित्र ग्रंथ, वाक्य में कुल कितनी संज्ञा पद हैं? तो श्रीमद् भागवत गीता भारत का एक पवित्र ग्रंथ है, वाक्य में कुल कितने संज्ञा पद हो गए? तो देखिए श्रीमद् भागवत गीता ये क्या हो गया, एक, एक विशेष किसी विशेष का नाम हो गया, तो ये किसके अंतर्गत आ जाती है? तो ये आ जाती है व्यक्तिवाचक संज्ञा के अंतर्गत। तो एक संज्ञा ये हो गई, ये भारत देखिए ये भी एक विशेष नाम हो गया, तो ये भी एक संज्ञा हो गई। और यहाँ पर देखिए ग्रंथ, तो ये क्या हो गया, ग्रंथ भी एक संज्ञा हो गई। तो टोटल कितनी संज्ञा हो गई? तो टोटल संज्ञा पद तीन हो गए। तो इसमें कुल कितने संज्ञा पद हो गए? तो इसमें कुल तीन संज्ञा पद हो गए। और ये पवित्र क्या हो गया? तो पवित्र हो गया, ये विशेषण हो गया। क्या हो गया? पवित्र, तो पवित्र ये विशेषण हो गया। तो श्रीमद् भारत का, का एक पवित्र ग्रंथ है, तो इसमें कुल कितने संज्ञा पद हो गए? तो इसमें कुल तीन संज्ञा पद हो गए। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। द्रववाचक संज्ञा का उदाहरण, तो द्रववाचक संज्ञा का उदाहरण कौन सा हो जाएगा? तो द्रववाचक संज्ञा देखिए वो होते हैं जिसके अंतर्गत सारे द्रव, गैस और पदार्थ आ जाते हैं, तो वो किसके अंतर्गत आ जाते हैं? सारे द्रव, गैस और पदार्थ, तो वो सारे किसके अंतर्गत आ जाते हैं? तो वो आ जाते हैं सारे द्रववाचक संज्ञा के अंतर्गत आ जाते हैं। तो देखिए गिरोह, गिरोह किसके अंतर्गत आ जाएगा? तो ये आ जाएगा समूहवाचक संज्ञा के अंतर्गत। किसके अंतर्गत? समूहवाचक। और ये और दल भी देखो भी आ जाएगा समूहवाचक संज्ञा के अंतर्गत। जबकि पारा किसके अंतर्गत आ जाएगा? तो ये आ जाएगा द्रववाचक संज्ञा के अंतर्गत। तो इसमें जो पारा है वो क्या हो जाएगा? तो वो द्रववाचक संज्ञा हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। भाववाचक संज्ञा का शब्द है, तो इनमें से भाववाचक संज्ञा किसमें हो जाएगी? तो भाववाचक संज्ञा जो है वो वीरत्व में हो जाएगी। किसमें हो जाएगी भाववाचक संज्ञा? वो वीरत्व में भाववाचक संज्ञा हो जाएगी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
कक्षा में संज्ञा, तो कक्षा में कौन सी संज्ञा हो जाएगी? तो कक्षा में देखिए क्या होता है, कक्षा में होता है विद्यार्थियों का समूह। क्या होता है? विद्यार्थियों का समूह होता है, जिससे विद्यार्थियों में क्या आ जाते हैं, उसमें लड़के भी आ जाते हैं और लड़कियां भी आ जाती हैं। तो कक्षा में क्या होता है, विद्यार्थियों का समूह होता है जिसके अंतर्गत लड़के तथा लड़कियां दोनों ही जाते आ जाते हैं। तो कक्षा किसके अंतर्गत आ जाती है? तो ये आ जाती है समुदायवाचक संज्ञा के अंतर्गत, जिसे समूहवाचक संज्ञा भी बोलते हैं। तो कक्षा में कौन सी संज्ञा हो जाएगी? तो ये हो जाएगी समुदायवाचक संज्ञा हो जाएगी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। यह मोहन की गाय, यहाँ गाय शब्द में संज्ञा का कौन सा भेद है? तो यह मोहन की गाय है, यहाँ गाय शब्द में कौन सी संज्ञा हो जाएगी? देखिए चलिए मोहन में कौन सी संज्ञा हो जाएगी? तो मोहन में मोहन किसी विशेष का नाम हो गया। तो जब किसी विशेष का नाम होता है तो उसमें कौन सी संज्ञा होती है? तब उसमें होती है व्यक्तिवाचक संज्ञा। कौन सी होती है? तब उसमें व्यक्तिवाचक संज्ञा होती है। और सारे जानवरों में कौन सी संज्ञा होती है? तो सारे जानवरों में होती है जातिवाचक संज्ञा होती है, क्योंकि गाय बोल दिए तो इसके अंतर्गत अंतर्गत गाय की सारी प्रजातियां आ जाएंगी, जिसमें सारी गायें आ जा आ जाएंगी, इसलिए क्या हो गया, ये जातिवाचक संज्ञा हो गया। वैसे ही कुत्ता बोल दिया तो कुत्ता भी क्या हो जाएगा, तो ये भी इसके अंतर्गत सारे ही कुत्ते आ गए, तो ये भी क्या हो जाएगा, जातिवाचक संज्ञा हो जाएगी। जैसे कुत्ता हो गया, पक्षी हो गया, नदी हो गई, तो ये सब किसके अंतर्गत आ जाएंगे, तब ये जातिवाचक संज्ञा के अंतर्गत आ जाएंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। पीतल शब्द है, तो पीतल शब्द कौन सा शब्द है? तो देखिए पीतल क्या लग रहा है, तो पीतल लग रहा है एक प्रकार का ये पदार्थ लग रहा है। कैसा पदार्थ लग रहा है? तो ये एक प्रकार का ठोस पदार्थ लग रहा है। तो पदार्थ किसके अंतर्गत आते हैं? तो पदार्थ जो है वो आते हैं द्रववाचक संज्ञा के अंतर्गत आते हैं। किसके अंतर्गत आते हैं? द्रववाचक संज्ञा के अंतर्गत आते हैं। तो इसमें क्या हो जाएगा, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो पीतल में शब्द कौन सा, पीतल शब्द क्या हो जाएगा, तो ये हो जाएगा पदार्थवाचक संज्ञा हो जाएगा, जो कि इसमें ऑप्शन में नहीं दे रखा है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। लूट शब्द में संज्ञा है, तो लूट शब्द में संज्ञा कौन सी हो जाएगी? तो लूट शब्द में संज्ञा हो जाएगी भाववाचक संज्ञा। कौन सी संज्ञा हो जाएगी? ये भाववाचक संज्ञा हो जाएगी। लूट शब्द, लूट जो शब्द है वो लूटना से बना है, जो कि लूटना जो कि होती है वो लूटना होती है, ये क्रिया होती है। क्या होती है? तो ये क्रिया होती है। तो ये क्रिया से क्या बनाया गया है? तो क्रिया से ये भाववाचक बनाया गया है। तो क्रिया से जब हम संज्ञा बनाते हैं तो वो कौन सी संज्ञा बनती है? तो क्रिया से जब हम संज्ञा बनाते हैं तो वो भाववाचक संज्ञा बनती है। तो लूट से, लूटना से बना है लूट, जो कि क्या हो जाएगा, भाववाचक संज्ञा हो जाएगी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। बड़े बड़ाई ना करे शब्द है, तो बड़े बड़ाई ना करे में बड़े शब्द क्या हो जाएगा? तो बड़े बड़ाई ना करे में बड़े शब्द जो हो जाएगा ये विशेषण हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ये विशेषण हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
संज्ञा के मुख्यतः कितने भेद हैं? तो देखिए संज्ञा के मुख्यतः कितने भेद हैं? तो संज्ञा के जो मुख्यतः होते हैं वो केवल तीन ही भेद होते हैं। तो संज्ञा के मुख्यतः केवल कितने भेद होते हैं? तो संज्ञा के मुख्यतः केवल तीन भेद होते हैं। जैसे कि एक होता है व्यक्तिवाचक संज्ञा, कौन सा होता है? एक होता है व्यक्तिवाचक संज्ञा, दूसरा होता है जातिवाचक संज्ञा और तीसरा होता है भाववाचक संज्ञा। भाववाचक संज्ञा। तो संज्ञा के मुख्यतः तीन भेद होते हैं, व्यक्तिवाचक संज्ञा, भा, जातिवाचक संज्ञा और भाववाचक संज्ञा। अगर यहाँ पर मुख्यतः न पूछ के सिर्फ इतना पूछता संज्ञा के कितने भेद हैं, तब संज्ञा के पांच भेद होते हैं। कितने भेद होते हैं? जब पूछेगा संज्ञा के कितने भेद हैं तब संज्ञा के पांच भेद होंगे और उसमें दो और जुड़ जाएंगे, कौन सा हो जाएगा? एक हो जाएगा द्रव्यवाचक संज्ञा, द्रव्यवाचक संज्ञा और एक चौथा पांचवा जुड़ जाएगा समूहवाचक संज्ञा। कौन सा हो जाएगा? समूहवाचक संज्ञा हो जाएगा। अब जब मुख्यतः पूछेगा तब तीन होते हैं, तो उसे और जातिवाचक संज्ञा के अंतर्गत ही ये द्रव्यवाचक और समूहवाचक संज्ञा आ जाती हैं। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्न में संज्ञा शब्द है, तो इनमें से संज्ञा शब्द कौन सा हो जाएगा? तो इनमें से देखो संज्ञा शब्द हो जाएगा नजदीक। कौन सा हो जाएगा ये? तो संज्ञा शब्द नजदीक हो जाएगा। ये गरीब, अच्छा और अमीर, ये तीनों क्या हो जाएंगे? तो ये तीनों हो जाएंगे विशेषण हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे तीनों? तो ये तीनों विशेषण हो जाएंगे और नजदीक क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा संज्ञा हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। वह स्त्री तो गंगा है, गंगा शब्द में संज्ञा है, तो वह स्त्री तो गंगा है, तो गंगा शब्द में क्या हो जाएगा? तो गंगा शब्द जो है ये विशेष किसी का नाम हो गया। तो जब किसी का विशेष किसी का नाम होता है तो वो किसके अंतर्गत आ जाता है? तो वो आ जाता है व्यक्तिवाचक संज्ञा के अंतर्गत आ जाता है। तो वह स्त्री तो गंगा में गंगा शब्द क्या हो जाएगा? तो वो व्यक्तिवाचक संज्ञा हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। उच्च प्राथमिक विद्यालय में संज्ञा है, तो उच्च प्राथमिक विद्यालय में कौन सी संज्ञा हो जाएगी? तो उच्च प्राथमिक विद्यालय का मतलब जितने भी भारत में उच्च प्राथमिक विद्यालय हैं सारे, कितने भारत में जितने भी उच्च प्राथमिक विद्यालय हैं वो सारे आ जाएं। तो क्या किया गया है, एक प्रकार की जाति बता दी गई कि ये सारे ही उच्च प्राथमिक विद्यालय हैं। तो जब एक प्रकार की जाति बता दी गई तो वो किसके अंतर्गत आ जाएंगे? तब वो जातिवाचक संज्ञा के अंतर्गत आ जाएंगे। तो उच्च प्राथमिक विद्यालय किसके अंतर्गत आएंगे? तब वो जातिवाचक संज्ञा के अंतर्गत आएंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। भाववाचक संज्ञा नहीं है, तो इनमें से भाववाचक संज्ञा कौन सा नहीं होगा? तो इनमें से भाववाचक की संज्ञा है जो वो निरर्थक नहीं होगा। कौन सा नहीं होगा? निरर्थक नहीं होगा। ये उदारता, सज्जनता और माधुर्य, ये तीनों भाववाचक संज्ञा होंगी, पर निरर्थक भाववाचक संज्ञा नहीं होगी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
कबूतर में संज्ञा है, तो कबूतर में कौन सी संज्ञा हो जाएगी? तो कबूतर देखिए क्या हो गया, ये एक पक्षी के अंतर्गत आ गया। तो पक्षी सारे किसके अंतर्गत आ जाते हैं? तो पक्षी हैं जो सारे वो जातिवाचक संज्ञा के अंतर्गत आ जाते हैं। तो पक्षी में कबूतर क्या हो गया, उसमें सारे प्रकार के कबूतर आ गए, जो भी कबूतर होते हैं सभी आ गए, क्योंकि उसमें कोई विशेष नहीं है, इसलिए वो जातिवाचक संज्ञा के अंतर्गत आ गए। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में असुमेलित है, तो इनमें से कौन सा है जो असुमेलित हो जाएगा? तो इसमें देखिए असुमेलित कौन सा हो जाएगा? वीरता भाववाचक संज्ञा है, यहाँ ये सही है, वीरता भाववाचक संज्ञा होती है। नदी जातिवाचक संज्ञा है, ये भी सही है, नदी जातिवाचक संज्ञा है। अगर नदी में किसी का नाम लिख देते हैं जैसे कि गंगा नदी, तो गंगा नदी तब ये क्या हो जाती, तब ये गंगा नदी है जो व्यक्तिवाचक संज्ञा हो जाती। जैसे कि परमात्मा, परमात्मा व्यक्तिवाचक संज्ञा है, हाँ ये भी सही है, परमात्मा व्यक्तिवाचक संज्ञा है। जबकि साबुन, साबुन क्या हो जाएगा, साबुन व्यक्तिवाचक संज्ञा ना होके क्या हो जाएगा, ये जातिवाचक संज्ञा हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ये जातिवाचक संज्ञा हो जाएगा। क्यों हो जाएगा जातिवाचक संज्ञा? क्योंकि साबुन बोलने से साबुन के अंतर्गत सभी प्रकार के साबुन आ गए, उसमें चाहे कपड़े धोने का साबुन हो, नहाने का हो या किसी और काम का, लेकिन वो सारे एक के अंतर्गत आ गए, इसलिए ये क्या हो जाएगा, जातिवाचक संज्ञा हो जाएगी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अवयव से भाववाचक संज्ञा से बना हुआ पद है, तो अवयव से भाववाचक संज्ञा से बना हुआ पद कौन सा हो जाएगा? तो इनमें से अवयव से बना भाववाचक संज्ञा हो जाएगा दूरी। कौन सा हो जाएगा ये इसमें? तो ये दूरी हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नांकित में भाववाचक संज्ञा कौन है? तो निम्नांकित में से भाववाचक संज्ञा कौन सी हो जाएगी? तो इसमें से देखिए भाववाचक संज्ञा हो जाएगी मनुष्यता। कौन सी हो जाएगी भाववाचक संज्ञा? ये मनुष्यता हो जाएगी। और इसमें से राष्ट्र और मानव ये क्या हो जाएंगे? तो ये हो जाएंगे एक प्रकार के जातिवाचक संज्ञा। क्या हो जाएंगे? ये जातिवाचक संज्ञा हो जाएंगे, क्योंकि मानव बोलने से मानव के अंतर्गत सारे ही मानव प्रजाति आ गई, राष्ट्र बोलने से इसमें सारे ही राष्ट्र आ गए, इसलिए ये हो जाएंगे जातिवाचक संज्ञा हो जाएंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नांकित में जातिवाचक संज्ञा कौन है? तो इनमें से जातिवाचक संज्ञा कौन सी हो जाएगी? तो देखिए इनमें से अभी गीता क्या हो जाएगी? तो गीता एक विशेष नाम है, तो ये क्या हो जाएगी? तो ये हो जाएगी व्यक्तिवाचक संज्ञा। क्या हो जाएगी? ये व्यक्तिवाचक संज्ञा हो जाएगी। मित्रता क्या हो जाएगी? तो ये भाववाचक संज्ञा हो जाएगी। क्या हो जाएगी? भाववाचक संज्ञा हो जाएगी। राष्ट्र क्या हो जाएगी? तो राष्ट्र हो जाएगी जातिवाचक संज्ञा हो जाएगी। क्या हो जाएगी? जातिवाचक संज्ञा हो जाएगी, क्योंकि राष्ट्र के अंतर्गत देश के सारे ही राष्ट्र आ गए, सब सभी एक राष्ट्र आ गए, इसलिए जातिवाचक संज्ञा होगी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान, भाव आदि के नामों को बोध कराने वाले शब्दों को कहते हैं। तो क्या कह रहा है? किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान, भाव, तो ये सारे किसके अंतर्गत आते हैं? जब इसमें व्यक्ति भी हो, वस्तु भी, स्थान, भाव, तो ये सभी आते हैं संज्ञा के अंतर्गत आते हैं। किसके अंतर्गत आते हैं? तो ये सारे संज्ञा के अंतर्गत आते हैं। और सर्वनाम क्या होते हैं? जो संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त किए जाते हैं, जो संज्ञा के स्थान पर लगाए जाते हैं वो सर्वनाम होते हैं। और विशेषण क्या होते हैं? जो संज्ञा के या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं। तो विशेषण क्या होते हैं? जो संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं वो विशेषण होते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। घी में संज्ञा है, तो घी में कौन सी संज्ञा हो जाएगी? तो घी देखिए क्या है, ये एक प्रकार का द्रव है। क्या है घी एक प्रकार का? तो ये एक प्रकार का द्रव है। तो द्रव किसके अंतर्गत आ जाते हैं? तो सारे द्रव आ जाते हैं द्रववाचक संज्ञा के अंतर्गत। तो घी में कौन सी संज्ञा हो जाएगी? तो इसमें हो जाएगी द्रववाचक संज्ञा हो जाएगी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। राजा दशरथ में कौन सी संज्ञा है? तो राजा दशरथ में कौन सी संज्ञा हो जाएगी? तो राजा दशरथ क्या हो गया? देखिए एक प्रकार का विशेष नाम हो गया कि राजा जो है वो दशरथ है। क्या एक एक प्रकार का विशेष हो गया। तो विशेष किसके अंतर्गत आ जाते हैं? व्यक्तिवाचक संज्ञा के अंतर्गत आ जाते हैं। किसके अंतर्गत? व्यक्तिवाचक संज्ञा के अंतर्गत। विशेष का मतलब होता है कि जिसके जैसा कोई दूसरा हुआ ही नहीं था, यानी कि जो राजा दशरथ थे वो केवल और केवल एक ही थे, उनके जैसा कोई भी राजा नहीं बन पाया, तो इसलिए राजा दशरथ किसके अंतर्गत आ जाएंगे? तब ये व्यक्तिवाचक संज्ञा के अंतर्गत आ जाते हैं। अगर इसमें दशरथ ना बोल के केवल राजा बोलता तो राजा किसके अंतर्गत आ जाता? तब उसमें क्या किया उसने, सारे प्रकार के सारे राजाओं की बात कर दी, जो भी आए तो वो किसके अंतर्गत आ जाएंगे? तब वो जातिवाचक संज्ञा के अंतर्गत आ जाएंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। शराब संज्ञा, तो शराब में कौन सी संज्ञा हो जाएगी? शराब देखिए क्या है, ये एक प्रकार का द्रव है। शराब क्या है? ये एक प्रकार का द्रव है। तो द्रव किसके अंतर्गत आ जाते हैं? तो ये आ जाते हैं द्रववाचक संज्ञा के अंतर्गत। तो द्रव किसके अंतर्गत आते हैं? तो ये द्रववाचक संज्ञा के अंतर्गत आते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। किसी विशेष व्यक्ति या स्थान का बोध कराने वाले शब्दों को कहते हैं। तो देखिए इसमें जो देखिए क्या कहा है, किसी विशेष व्यक्ति या स्थान को। जब किसी विशेष व्यक्ति या स्थान के बारे में बात करता है तो हमेशा उसमें कौन सी संज्ञा होती है? जब भी विशेष की बात करेगा तो उसमें होगी व्यक्तिवाचक संज्ञा। कौन सी संज्ञा होगी? तब उसमें होगी व्यक्तिवाचक संज्ञा होगी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। व्यक्ति या पदार्थ के धर्म या गुण का बोध कराने वाले शब्दों को कहते हैं। व्यक्ति या पदार्थ के धर्म या गुण का बोध कराने वाले शब्दों को क्या?